भाई बेनो, दाता बन कर जियो, भिखारी बन कर नहीं, खुशिया मनाओ, मगर दूसरों को भी खुशिया बाटो, जियो, मगर दूसरों को भी जीने दो, खाओ, मगर दूसरों को भी खाने दो, पहले आतिती को खिलाओ, और फिर बाद में खुद खाओ, क्यूंकि खुद खाया हुआ मल बन जाता है और आतिती को खिलाने के बाद प्रशाद बन जाता है जो भगवान के द्वार तक ले जाता है ध्यान देना जो ना खुद खाता है ना दूसरों को खिलाता है वो मक्खी चूस है जो खुद खाता है दूसरों को ने खिलाता है वो कंजूस है जो खुद ना खा करके भूंखे को खिला देता है वो महान है वो दाता है तो दाता बनकर के जिये, बिखारी बनकर के नहीं जिंदगी की वेतरडी पार करनी है तो वितरड करना आवश्चक है वितरड किया हुआ ही लोट करके आता है या अकाटि सिधान्त है खुद खाना तन का सुख है और दूसरों को खिलाना मन का सुख है